हेलो स्टुडंट्स मुँच्छु सावल्या सर अने दुरोन अग्यार साइन्स केमेश्ट्री ना संतुलन चेप्टर ना पेटा पार्ट तरीके आयनिया संतुलन चेप्टर जेना जेडबली नीत ना तीटी एल 10, एलेके Table Top Lecture 10 मा आपनू स्वागत छे, मित्यार्थे मित्रो अपणे टीटी एल 9 एलेके लास्ट लेक्चर जेमा आपणे बफर त्रावणों विशे नो अभ्यास करे ओ, बफर त्रावणों ना प्रकार विशे नो पन अभ्यास करे ओ, उप्रांत बफर आपड़े लेक्शर माँ आपडे क्षार ना जनवी भाजन ने लगती महीटी मेढवियेच्छिये विद्यात्य मित्रो आ लेक्चर ए आईनी असंतुलन च kalian माटे अंतिम लेक्चर छें तो व्याक्षय प्रमाने चें जलियद रावण मा, क्षार ना घटक आयानों नी, पाणी ना घटक आयानों साथे थती प्रक्रियाने, क्षार नी जल्वीपाजन प्रक्रिया काये चे। जलियद रावण मा, क्षार नी जल्वीपाजन प्रक्रिया काये चे। जलियद रावण मा, क्षार ना घटक आयानों, नी पाणी ना घटक आयानों साथे थती प्रक्रियाने, क्षार नी जल्वीपाजन प्रक्रिया काये चे। विद्यार्थी मित्रों अहीं H प्लस आयन, CH3CW-I साथे प्रक्रिया करी। अने CH3CW-I अवियोजित स्थिती मा, द्राव्य अणू बनावे चे। बाकीना बियायनों वियोजित स्थिती मा, जरहे चे। तो आ प्रकार नी जे घटना छे, एने ख्षार नी जल्वी भाजन प्रक्रिया कहे चे। आपने एक बिजा उदाहर्ण ती पन समझी शक्ये छे। मुझे उदाहर्ण ती समझा विरयोचू, विद्यार्थी मित्रों ए उदाहर्ण उने याद राखवा जरूरी छे। पाणी ना घटक आयनों विचारिये तो उपर मुझे प्लस अने OH- आयनों छे। हवे आ NH4 प्लस आयन ए आ OH- आयन साथे सुयोजित थाई छे। एकले के ख्षार ना घटक आयनों नी पाणी ना घटक आयनों साथे नी प्रक्रिया। एटले NH4 OH बन से। ये द्राव्यस्थिति मा तो छेज। परन्तु अव्योजित अवस्थामा छे। जहरे H प्लस अने CL- आयनों व्योजित अवस्थामा जरेशे। विद्यार्थी मित्रों व्योजित अवस्थामा एटले आयनों एक बिजाथी छुटी। एटले के स्वतन्तु अवस्थामा रहू। अथवा धन आयन, ए पाणी ना विरुद विजभारीत आयन साथे जोडाई छे, अने अ वियोजित द्राव्य स्वरूप धारण करे छे, बाकी ना जे आयनों छे ए वियोजित अवस्था माज रहे छे, तमें जोई शको छो के अहीं आ बनने आयन एक बिजा साथे स्वियोजि विजभारीत घटक आयन, ए पाणी ना वियोजित द्राव्य स्वरूप नों अनु बनावे छे, जारे बाकी ना बियोजित एक लेके एक बिजा थी मुक्त अवस्था माज रहे छे, तमें जोई शको छो के आख्षार ना जलियद रावन माँ जलवी भाजन थायू, तो OH-I प्रमाणे आख्षार ना जलियद रावन मार पाणी ना घटक आयन साथे नी जलवी भाजन प्रक्विया थायू, त्यारे एक शार नो धन आयन, ए पाणी ना बिय घटक आयन पेकी एना थी विरुद विजभारीत रून आयन, साथे सुयोजित थाय जाय चे, एटले अ विय जीत ए द्राविय अणू बनावे छे, जारे बाकी ना बिय आयन ए वियोजित रहे छे, एटले एक बी जाती स्वत अंत्र रहे छे, तो H प्लस आयन वियोजित छे, एटले आ ख्षार नू जलियद रावन जलवी भाजन ने अंते, एसीडिक गुण धरावे छे, तो अहीं आपड़े आगल समझे, जल्वी भाजन अंस H, आ सुत्र ने याद राखी लैशू जल्वी भाजन अंस H बराबर, जल्वी भाजन पामेला क्षार ना मोल, छेदमा, द्रावन मा, द्राव्य ख्षार ना कूल मोल, मेज ए समझूती हमना आपी, ए समझूती एहीं लखी छे, के सामनीरते आभी जल्वी भाजन प्रक्रिया थी, क्षार नो कोई एक घटक आयन, आक्षार छे, एनो ब्यमा थी कोई एक घटक आयन, तेना विरूत विजभारित पाणी ना कोई एक घटक आयन, H+, के OH-7, सुयोजित थाईने, तमें जोई शको छो, क्षार छे, एनो घटक आयन, C, A, 3, C, O, –, एक पाणी ना ब्ये घटक आयन, H+, के OH-7, पेकी, आन्या थी विरूत विजभारित जे होए, जिनके आरून विजभारित छे, तो आधन विजभारित H+, एनी साथे सुयोजित थाईने, अवियोजित द्राव्य मां रहे छे, एकले, अवियोजित तमें एक बिजभारित पाणी नो एक कटक आयन, एक शार ना एक कटक आयन, साथे, विरूत विजभारित आयन साथे, सुयोजित अवस्था मा आवि गयो, केसे सब्सक्रिंगा है, छो ने दो ही, हुआ काली तो ख्षारनू जलीद राण एसील स्वभाव धरावे छे तो आएसील इस्वभाव धरावे छे परंतु जो OH-IoG रहे जिमके या पाणी माथी OH-IoG तवस्थामा रहे तो ख्षारनू जलीद रावण एप बेजिक गूर धरावे छे जो बधाज प्रकार ना आयनो जो बधा एटले के सुयोजीत अवस्था धारण करे नहीं, जो बदाज प्रकार ना आयोनों वियोजीत अवस्था माज रहे तो जलवी बाजन थयू न होए, तेम समझवा मा आवे, अने तेस थिती मा तेक शार नू जलिये द्रावन तटस्थ स्वभाव धर आवे, छे, कारण के H प्ल एज इटी इस दर्शाव से, औने साम सामे H प्लस औने OH माइनस आयोनी संख्या समान हो आथी, एसी लिक अने बेजिक स्वभाव ए समान है छे, अने तेथी एवी स्थिती ने तटस्थ स्थिती कहे छे, एले लग्यू जो बदाज प्रकार ना आयानों, एले के एक शार ना घटक आयानों, औने पाणी ना घटक आयानों, ए वियोजीत अवस्था माज रहे, एले के एक बीजा साथे क्याई, सुयोजीत अवस्था धारण न करे, तो समझवानू छे, के जल्वी भाजन थयू नधी, औने ते स्थिती मां ते ख्षार नू जलिये द्रावन, तटस्त सुबाव धरावे, छे, कारण के जल्वी भाजन थयू एवू त्यारेज गणाई, के ज्यारे ख्षार ना घटक आयानों, नी पाणी ना घटक आयानों साथे प्रक्रिया थाए, परन्तु जो आयानों, वियोजीत अवस्था माज रहता होए, तो कोई प्रक्रिया थाई, न सुबाव धरावे, तो ए बाबत ने लई, अने अहीं, आपने एक ऑइफर्गेषे ना पेलू छे, के क्षार वद्ता पानी, आ जल्वी भाजन थयू नथी, एम समझवामाँ आवेचे, जो आ जल्वी भाजन एसिरिक सुबाव धरावे, तो एने केटाइनिय जल्वी भाज प्रक्रिया के वासे कानग ए ख्षार नो धनायन ए जल्वी भाजन अनुभवे, छे तमे जोई सकों जो, कि आ ख्षार ठे आये हैं चे ए पानीना थी दृदWheny淑ज्भारी दूना आयन साथे, ए जल्वी भाजन प्रक्रिया अनुभवी, अने अ व्योजित अवस्था धारन कर अने ए स्थिति मां पाणी नो H प्लस आयान एकले के H प्लस घटक आयान ए वियोजीत रहे छे एकले के मुगत रहे छे एन तेथी ते जल्ली यद्रावन एसीर सोबाव धरावे छे अने तेथी कई शकाए ते क्षार नो धन आयान जल्वी भाजन प्रक्रियानू भूत हो आथ एने केटाईनिय जल्वी भाजन प्रक्रिया कहे छे एकले केज केटाईनिय जल्वी भाजन प्रक्रिया था होय तो ते एकषार नो जलिये द्रावन इत्यार्थिमित्रो अहीं अलग अलग नोध लखी छे चार प्रकार्नी इमा पहली नोध छे निर्बल एसीड अने प्रबल बेज वच्चे नी तटस्थी करण प्रक्रिया थी बने लाक्षार नू जलिय द्रावन जल विभाजनने लिदे बेजिक गुण धरावे छे अवे अहिया जे उदाहरण नी बात करी छे उदाहरण आपड़े समझा विभाज चे के C3CWN ए पाणी ना घटक आयानों साथे आवी रिते प्रक्रिया करशे अवियोजित C3CWH उत्पन था से अने जलिय द्राण मा एने प्लस अने OH-I नो विभाजित अवस्था मारे से OH-I VOG तेटलेके मुक्त अवस्थामा छे चलिय द्राण मा OH-I मुक्त अवस्थामा छे परन्तु H-I मुक्त अवस्थामा ना थी ते चलिय द्राण फक्त बेजिक बून तरावसे जो H-I मुक्त अवस्थामा होत तो बनने एक बिजाने तटस्त करे तो एस्थिती मा चलिय द आक्षार ए निर्बढ एसीड CH3COOH जेने आपड़े एसीटी कैसीड कहिए छे अने प्रबढ बेज एने ओएच सोडियम हाइट्रोकसाइड आनी प्रक्रिया थी एतले क्या आनी तटस्तिकरण प्रक्रिया थी आपड़े एक्षार छे सोडियम एसीटेट अने पाणी नोणू H2O तो अजया OH अने आइथी H तो आएने छे एच ना स्थाने आवी अने C3CWN बनचे अने आ पाणी नोणू आरी तेचुटो बढ़से तो आजे C3CWN छे इन निर्बढ एसीड अने प्रबढ बेज वच्च प्रक्रियाथी बनेलो छे विध्यार्तिमित्रो आवीस पष्टता ए अग्यार साइन्स केमेश्ट्री संतुलन चेप्टर नी अंदर पन थैली छे परन्तो आपने एहीं रिपीट तेने जानी लिए जेना थी वदू आपने मुहावरो थसे बिजा नंबरे छे प्रबढ एस प्रक्रियाथी बने लोक्षार एवाक्षार नू उदारन चे NH4Cl तो NH4Cl वालू उदारन पण आपने समझी चुक्या छिए कि NH4Cl ना घटक आयनू ए पाणी ना घटक आयनू साथे कई रिते जल्वी भाजन अनू भवे छे तो NH4 प्लस औने OH-1 बिजा साथे सुयोजित था अने NH4OH बनी जाए छे अने आ अवस्था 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 चे H प्लस अने CL- आयनू ना क्षारो एक बिजा थी ए स्वतंत्र रहे छे अने एमा H प्लस ए वियोजित अवस्थामा होवा थी द्रावने सी डिक्कून धरावे छे एकला हिन लख्यू छे NH4OH अवियोजित द्राव्य स्वरूक छे जारे H प्लस अने CL- आयनो वियोजित अवस्थामा छे जे पेकी H प्लस आयनो नी हाजरी ने काणे NH4Cl नू जलिये द्रावने सी डिकून धरावे छे अविध्यार्थी मित्रों एक प्रश्ण आवो छे के NA प्लस अने OH- आयनो एक बिजा साथे सुयोजन सा माटे ना करे जेनके आमा आपणे विचारिये के CH3CW- अने H प्लस आयनो सा माटे सुयोजन करे आ बनने आयनो सुयोजन सा माटे ना करे तो एनो सिधो अने सरल आप छे क्या आबनने घतकाई अनो निर्बल एसीड ना घतकाई अनो छे एकले प्रबल ब्हीजन आपणे प्रबल ब्हीजन आयनो एकले माटे प्रबल लिचे तो एनो गुzahlणतर में चे सवरुप surge अने जे निरबड छे एनो गुणतर मा छे के मोटा भागनो जत्तो अ वियोजित द्राव्य अनू स्वरूपे रहे एकले अने जुदा जुदा पदार्थ ना घटक आयानो जे परन्तु पोते वियोजित अवस्थामा रहे वानो जप्रयतन करशे अहीं पण एज प्रकारे NH4 प्लस अने OH- एटले के NH4OH ए निरबड बेईस छे एटले एना घटक आयानो एक बिजा साथे सुवियोजित थै अने अवियोजित जत्तामा रहे वानो प्रयतन करशे अने H+, अने CL- आयनो ए HCl प्रबल एसीड, HCl, हाइट्रोक्लोरिक एसीड एना घटक आयानो छे अने प्रबल एसीड ना घटक आयानो वा थी ए स्वत्तंत्र एटले के वियोजित अवस्थामा ज़्यवानो गुण धरावे छे एटले आ वियोजित तवस्थामारे से आपने प्रबल एसीड अने निर्बल एसीड अने निर्बल एसीड वच्चे ना तटस्ती करण प्रक्रिया थी बने लोक्षार छे एनी समझूति आपड़े यहां पिये के प्रबल एसीड औने निर्बल एसीड अने निर्बल एसीड तो प्रबल एसीड हे निर्बल एसीड NH4 PLUS ए NH4CL नामनो एमोनियम क्लोराइड नामनो ए ख्षार बनाऊचे एटले एमोनियम क्लोराइड ए प्रबल एसिड अने निर्बल बेज थी बनेलो ख्षार छे ત્રીજા નંબરે છે કે નિર્બળ એસિડ અને નિર્બળ બેસ થી બંએલાક શારના જલીએ દ્રાવણ જળળ વીભાજનને બેજીક કે તટસ્ત પ્રક્રુતી ધરાવે છે નો આધાર તેઓના કે અને કે ના મૂળ્યોની સરખામણી પરેલો છે મેદ્યાર્થીમીત્રો આ વસ્તુને આપણે ખુબજ સરળ તાથી સમજી શકીએ છીએ જો નીર્બળ એસિડ અને બેજીક અસે આ કેલ ગ્રેટર દેન કેબી છે એનો મતલે એસિડ ને નીર્બળ છે પણે સાપેક્ષમાં બેસ કર્તા જે પ્ર્બળ છે એક ગુણ ધર્માં જલીએ દ્રાવણ નો હોએ છે જેંકે 22 પ્ર્બળ છે તો જલીએ દ્રાવણ એસીક ગુણ ધરાવસે એવીરીતે કે લેજ્દેન કેવી છે તો એનો મતલે સાપેક્ષમાં 22 પ્રભળ છે અને તેથી ક કાણ કે જળુવી ભાજન પ્રક્રીયા ખતી નથી આપણે એક સીંપલ વિચારીએ દાખલા તરી કે એની જળુવી ભાજન વિચારી એતો શક્ય નથી કાણ્કે ના ઘટક આયનો એનો એને પ્લુસ પાણી ના ઘટક આયનો એજ પ્લુસ અને ઓએજ મા વીયો જીત અવસ્થા માજ રેવાનો પ્રય્ત નકર્સે એજસીલ ના કટક આયનો પણ હમેશા વીયો જીત અજ્થા માજ સુત્રનો ઉલેક છે ક્ષારનો જલીયદ્રામણ એમાજ જળવિભાજન થયા બાગ તેની pH સોધવા માટે આ સુત્રન ઉપ તેન એસીડીક પ્રબળતા વથુતુત હેનું મૂલ્ય એકે બીની સાપએક્ષમાન આનું છે તો એનો અર્થે વથાશે કે પીકે નું મૂલ્ય સાપએક્ષમાન આનું છે પીકે બીનું મૂલ્ય સાપેક્ષમાન મૂટુ છે એટલે તફાવત એ લેજ દેન જીરો એટલે કે રૂન તફાવત આવશે એક દુત્યાન સાડે ભાગે તો પણે એર પ્રબળતા સાપેક્સ માં વધુ છે અને તેથી પીએજ નું મૂલ્ય સાત કર્તા ઓછુ થયું એલે ક્ષારના કગત્યનો પ્પિછે જલ્વિ ભાજન અચલાં કે એજ લખ્યું છે જલ્વિ ભાજન પ્રક્રીયા પ્રતી છે આથી તેન પ્રક્રતી પ્રક્રતી પ્રક્રા હોય તો એ સંતુલન સ્થીતી ધારળ કરે અને સંતુલન સ્થીતી એ જે આચલાંક સંતુલન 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 સંતીતી એ છેદમાં આ ગુણોત્તર જે છે અમેસા આચલ આચલ ગુણોત્તર છે એને સંતુલન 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 સંતરાંં તરિકે ઉળક્ફવામા આવે છે अने प्रक्रिया एए जलविभाजन प्रक्रिया छे आईड्रेशन प्रक्रिया छे एकले एसंतुला चलांग ने के एच तरीके उळख्वा मा आवे छे जो जलविभाजन ने लिधे एक शार्नू जली येदराओंड एसीडिक अत्वा बेजिक गुण धरावतु होई तो तेन आनू जलिय द्रावन छे ए बेजिक गुण धर आवे तो आ बेजिक गुण नी प्रबलता केटली तो कोई निर्बल बेज ना जलिय द्रावन नी प्रबलता हो एकली ज होए एज प्रकारे एनेज़ पोर सीयल नू जलिय द्रावन ए एसिलिक गुण धर आवे छे तो एनेज़ प्रबलता एक कोई निर्बल एसीड ना जलिये द्रावन जेकली जहसे एना थी वधारे नहीं होई एउ आपने अहीं कैवामा आविशे फरीती विदान्ने माची है कि जो जल विभाजनने लिदेक शार्नू जलिये द्रावन एसीडिक अथवा बेजिक गुण धरावतु होई तो तेनी एजे एसीडिक के बेजिक गुण नी प्रबलता आजे छे एक एटली हसे तो अनुक्रमे जो एसीडिक गुण हसे तो कोई निर्बल एसीड जेकली एनी प्रबलता आजे अने बेजिक गुण हसे तो कोई निर्बल बेज ना जलिये द्रावन जेकली एनी प्रबलत आटिए राल अनुक्रम एकोई निर्बल याषि बेईने समानाज है आथी क्षार नाइर जल्विभाजं == Χ, आपने छेक जलविभाजर न चलांग के एच विसे समझया, तो अगैणा विसेज behavior आथ शार नता जलविभाजर न चलांग के एच न, आवा निर्बल एसिड, के निर्बल बेईज न आयनी करना चलांग, निर्बल एसिड न आयनी करना चलांग के ए, ध्यानमा लेवानू छे तो लख्यु छे अथिक शारना जल्वी भाजन अचलां के एच ने आवा निर्बल एसिड के बेईज ना आयनी करन अचलांक K अत्वा KB ने समानाज ग्रमा मा आवे छे आम जलवी भाजन अचलांक KH तेमाज अन्य लाक्षनी गुणधर्मों ना मुल्यों नीचे मुझा दर्शावीशताई तो निर्बल एसिड माटे आयनी करन अचलांक K तो के छे एवी विते निर्बल एसिड ना जली अध्रावन मा एत्रियो प्लस नी मोलर सांध्रता छे पच्छी वियो जन अंस अलफा छे आ बधा जे छे ए बद्धा जे छे एने अन्य लाक्षनी गुणधर्मों गणी शकाई तो अवे एवा जे अन्य लाक्षणिक गुणुधर मोझे छे एक शार ना जलिये द्रावन माटे पन आपने जो दर्शाव आवे तो नीचे मुझब दर्शावी शकाए एमा सकाउम्ती पेलो उप्षण क्यपीटल ए प्रबल एसिड वत्ता निर्बल बेज ना ख्षार लेक से टेली के अपने विचारी ए तो जेन निर्भल एसीड ना आयनी करन चलांग KA बराबर H3O प्लस नी मोलर सांदर तानो स्क्वेर चेतमा C0 विधे अर्थी मित्रों आ सुत्र आपड़े निर्भल एसीड ना आयनी करन चलांग KA नू सुत्र जे छे बरोर जे ए ज्यारे आपड़े अभ्यास करो त्यारे जे सुत्र तू ए सुत्र ने सिधे सुतू आपड़े इन लई लितू छे जे निर्बल एसीड नो आयनी करन चलांक के बराबर ए थ्रियो प्लस नी मोलर सांदर तानो स्क्वेर छेद मां C0 छे तेम एसीडीक खशार के जेना आपड़े जल विपाजन चलांक के ए ना समान गणी शुए तुए लख्यो छे तेम एसीडीक खशारनो जल विपाजन चलांक के एज बराबर सेम एज सुत्र एत्त्रियो प्लस नी सांदर तानो स्क्वेर छेद मां C0 तासे ते मा आवा क्षार ना जल्वी भाजन बाद जल्य अध्राण मा एत्रियो प्लास आयन नी सांदरता तो विद्यार्थी मित्रों जो तंडने याद होई तो निर्बढ एसीड ना जलिय द्राण मा एथ्रियो प्लस नी मोलर सांधरता इस इकल टू अंडर रूट के ए इंटू सीजीरो आ प्रकार नू जे सुत्र हतु बरवर यहां आपड़े के ने बड़ले के एच लई लई ले वानु थसे एटले एसीडिक ग्षारना जलिय द्राण मा जहे एथ्रियो प्लस निस आंधरता नू शुत्र हो एए आपन ने मल से तो ओपने लखाया शमजाए पुछे के आवा ख्षारना जलिय द्राणा जलिय व बन थे आपने परीचित छिए कि कोई पण निर्बढ एसीड अने तेना संयुग मी बेज माटे के आने के बीना मुल्यों नो गुणा का रमेसा के डवल्यू जेकलो थाए तो अहीं के ने करता बना गिए तो के भी छेद मा जासे तो एसीडिक अक्षार नो जड़ भी पाजना के ने केज लखे तोके बरावर के डवलल्यो पन केव formation तो होगे आपने परिणाम एक अने परीणाम 3 झे बन्न diff occupy शरकी तो आपने केज बरावर H3O प्लस नी सांद्रतानो स्क्वेर छेदमा C0 बरादर KW अपन KB आउँ एक सन्यूप्त परिणाम पन मल से जे आपने नेक्स्ट पेज उपर बतावेलू छे तो लख्यू छे परिणाम 1 अने 3 पर्थी तो तमें जोई शको छो पैणाम 1 अने 3 तो पैणाम 1 अने 3 बनने के एच नाज मुल्यो दर्शावे छे तो के एच बरादर H3O प्लस नी सांद्रतानो स्क्वेर छेदमा C0 बरादर KW अपन KB तो H पैणाम अहीं दर्शावेलो छे पैणाम 1 अने 3 पर्थी H3O प्लस नी सांद्रतानो स्क्वेर छेदमा C0 बरादर KW अपन KB अहीं आपनने बधाज पैरामिटर्स नी ओल्खन आपी दिदी छे C0 तो क्षार ना जलिये द्राण नी मोलर सांद्रता छे अत्वा मोलू सांद्रता छे KW तो पानी नो स्वाय नी कर मन आयनी अगुणा कार छे अत्वा पानी नो स्वाय नी कर मन चलांक पेवा एने KB so acid ही और ना जल्वी बाजनती पैणता निर्बल बेगी जना आयनो कर मन चलांक आउं प्राण्थ नीरबळ एसेड नो वियोजन अंस विद्यार्थिमित्रो आ सुत्र थी आपड़े परिची छी तो हवे आपड़े अहीं वियोजन अंस आलफा ने बढ़ले जल्वी भाजन अंस एच विचारिये अने निर्बल एसीड ना आयनी करन अचलां के ने बढ़ले आ जल्वी भाजन अचलां के एच विचारिये तो लख्यूँचे एच प्रकारे एसीडिक ख्षार नो जल्वी भाजन अंस एच बराबर अंडर रूट के एच अपन सीजीरो थसे विध्यातिमित्रो आ लेक्चर नी सरुवात मा आपड़े ख्षार ना जल्वी भाजन अंस एच नो शुत्र जोएलू के ख्षार नो जल्वी भाजन अंस एच बराबर तो ह बराबर जल्वी भाजन पामेला ख्षार ना मोल आ प्रमाणेनु शुत्र आपड़े जोएलू एच बराबर जल्वी भाजन पामेला ख्षार ना मोल चेदमा द्रावण मा द्राव्य क्षार ना कुल मोल तो आज एच सुत्र छे एप्रमाणे जल्वी भाजन अंस ह माटे आ बीजु हैक सुत्र छे बिध्यार्त्यमित्रो एचिडिक昨्षार माटे जह सुत्र छे एवुज बेजिक도 माटे पनाज सुत्र थसे परन्तु अईया के एच छे एसिडिक शार नो जल्वी भाजन अचलांक छे एद रिते बेजिक शार नो जल्वी भाजन अचलांक होए तो ये बेजिक शार ना जल्वी भाजन अंस नू सुत्र थसे बी विद्यार देमित्रों जे उप्रक्त सुत्रों आपणे मेलद्या छे आपणे प्रबल बेज अने निर्बल एसिद नाक्षार लेके बेजिक शार माटे ये सुत्रों सिधे सिधाज लखीशु जेमके बेजिक शार नो जल्व विभाजा न चलांक तमें यहां जो इसको छो आपणे मोलर सांद्रता एज इट इस के डबल्यू पाणी नो स्वाएनी या गुणाका रतव स्वाएनी करना चलांक एट इस इट इस अने के बी तो आया के एए छे तो के ए तो जेम यहां एसिदिक शार ना जल्व विभाजान थी बनता निर्बल बेज नो आईनी करना च चलांक एक के ए छे तेमाज आवाक शार ना जल्व विभाजन बाद जल्य यद्राण मा ओएज माइन सांद्रता तो जेम आपड़े एग थ्रियो प्लस नी सांद्रता सुधी ती एगरी ते ओएज माइनस नी सांद्रता इस इकल टू अंडरुट के एच इंटु सी जीरो दखसे, जा के H तो बेजिक शार ना जल्वी भाजन अचलांक नो मुल्या छे, C0 तो C0 एक शार ना जलिय सद्रावन नी मोल सांदरता आथवा मोलर सांदरता छे, उप्रोक तो बेजिक शार नो जल्वी भाजन अंस, जे मैंन्या छे, H बराबर अंदरूट के H अपोन C0, ए म एज रिते निर्बल एसिड वत्ता निर्बल बेईजना ख्षार माटे जल्विभाजन अचलांक के एज बराबर के डबल्य ओपन के इंटु के बी धसे तेमा जल्विभाजन अंस एज बराबर अंदर रूट के एज थसे के एज बराबर के डबल्य ओपन के इंटु के बी तो आपड़े आबाबत ने स्पर्ष्ट समझी लेशू के अहीं लगभग के अने के बीनु मुल्य के डबल्यू ने समाना से अने के डबल्यू ने समान होआ थी ए मुल्य लगभग एकनी नजीक हसे अने के एज न मुल्य लगभग एकनी नजीक होआ थी निर्बल एसी डने निर्बल बेईज ना क्षार माटे जल्व विभाजन अंस ए एज एज ए पन लगभग एकनी नजीक हसे परंतु आपणे आब आबद जे छे एने अहीं आपणे सिलकारी सु अने जो तमने MCQ पुछाए तो MCQ मा तमने आपेल निर्बल एसिद अने निर्बल बेज एना जे आईनी करण अचलांग छे एना धारेज आपणे एने गणांत्री मा लई सु विद्यार्थी मित्रो जो तमने आव वीडियो लेक्चर गम्यों होए तो लाइक आप जो शेर करजो अने सब्सक्राइब पन करजो अगावना लेक्चर नू रीजन अने पाठ्य पुस्तक नू वांचन करता रेजो आ लेक्चर अंगे कोई पन डिफिकल्टी होए तो मुने वट्सप करी शकाई आभार फरी मलेशू नवा वीडियो लेक्चर मां